Class tenth exercise 6.5 question 6 क्या है? Triangle ABC is an equilateral triangle of side 2a। ABC एक इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखी है जिसके अंदर तीनों साइड क्या होंगी, इक्वल होंगी। Find each of its altitude, तो इसके एल्टीट्यूड्स की आपको लेंथ फाइंड आउट करनी है। अब इक्विलेटरल ट्रायंगल दे रखी है तो इसकी जो साइड्स हैं वो कितनी होंगी, ये भी टू ए होगी, ये ए सी साइड भी टू ए होगी हमारी, और जो ए बी साइड है वो भी टू ए होगी। अब ए डी क्या कर लिया हमने, यहाँ पे एक एल्टीट्यूड ड्रॉ कर लिया, तो यहाँ पे बी डी और डी सी हमारी इक्वल हो जाएंगी, तो ये क्या हो जाएगी, ये भी ए और ये भी ए हो जाएगी। ये बात क्लियर है। अब सबसे पहले देखो गिवन क्या है। गिवन हमें है triangle A B C is equilateral, equilateral, और अब triangle ABC equilateral triangle है तो इसकी तीनों साइड क्या होंगी, equal, A B equal to B C equal to C A, और वो भी क्या गिवन है, टू ए के इक्वल गिवन है। ठीक है, अब यहां पे देखो एज एडी जो है एल्टीट्यूड है, मतलब परपेंडिकुलर है बीसी पे, तो वो ट्रायंगल एबीसी को टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा, सो ट्रायंगल एडीबी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगी ट्रायंगल एडीसी के, होगी या नहीं होगी, कैसे लिखने की जरूरत नहीं है। एडी जो है इन दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन है और एंगल डी जो है वो 90 डिग्री है दोनों ट्रायंगल्स में, तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा, दोनों ट्रायंगल्स क्या हो गई, कॉन्ग्रुएंट हो गई। तो यहां पे क्या हो जाएगा हमारा, BD इक्वल टू डीसी और इज इक्वल टू किसके हो जाएगा, ए के, क्योंकि यहां पे बीडी और डीसी क्या होंगे, इक्वल लेंथ के हो जाएंगे। अब देखो इन ट्रायंगल एडीबी के अंदर बाय पाइथागोरस थ्योरम, कौन सी ट्रायंगल ली है, एडीबी ले लो या फिर एडीसी ले लो, कोई भी ट्रायंगल ले सकते हैं। एबी का स्क्वायर हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू किसके होगा, perpendicular square plus base square, AD square plus BD के स्क्वायर के। तो यहां पे एबी की वैल्यू क्या है हमारे पास, side of the equilateral triangle है, टू ए है, तो टू ए का स्क्वायर इक्वल टू एडी क्या है हमारा, एल्टीट्यूड है, ये हमने फाइंड आउट करना है, तो एडी का square equal to BD क्या हो जाएगा हमारा, ये है ए का स्क्वायर। तो यहां पे क्या हो गया, टू ए का स्क्वायर करेंगे फोर ए स्क्वायर, और यहां पे minus A square is equal to A D square, और A D square equal to किसके आ गया यहां पे, थ्री ए स्क्वायर के, और ए डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, A D equal to under root three A square. तो यहां पे ए डी इक्वल टू थ्री का रूट करेंगे तो under root three, A square करेंगे तो स्क्वायर से रूट कैंसिल, तो अंडर रूट थ्री ए आ गया। तो एल्टीट्यूड की जो लेंथ आ गई मेरे पास रूट थ्री ए आ गई, तो सभी जो एल्टीट्यूड्स होंगे उनकी सेम लेंथ होगी रूट थ्री ए। ये आ गया आंसर। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, all altitudes of length equal to under root three A. Clear? Channel को सब्सक्राइब करना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए।